नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक ऐसे चैनल पर, एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे जो केवल और केवल रेलवे ओरिएंटेड एग्जाम की तैयारी कराता है। बच्चों, अभी जितने भी हमारे रेलवे के एग्जाम थे, चाहे वो एनटीपीसी हो चाहे ग्रुप डी हो, वो खत्म हो चुके। अब बारी है यहाँ से नई वैकेंसी की। तो सवाल ये उठता है कि नई वैकेंसी में पहली वो कौन सी वैकेंसी है जो आने वाली है। तो बहुत सिंपल सा रूल है, जो बहुत पहले आ चुकी थी, अब नंबर तो उसी का है ना, और उसी वैकेंसी में से एक वैकेंसी है आरआरबी जेई। बच्चों, आरआरबी जेई की जो पिछली वाली वैकेंसी थी, मैं आपको बता दूं ये कब आई थी, ये आपकी दिसंबर 2018 में आई थी। दिसंबर 2018 में जब ये आरआरबी जेई की वैकेंसी आई थी, वैसे रेलवे का हमेशा से रूटीन रहा है कि वो एएलपी और जेई की वैकेंसी एक साथ देता है, और 2018 में भी ऐसा ही कुछ था कि एएलपी और जेई की वैकेंसी जस्ट आगे पीछे ही आई थी। तो बच्चों, अगर देखा जाए तो 2018 में, यानी दिसंबर 2018 में अगर आरआरबी जेई की वैकेंसी आई थी तो लगभग चार साल पूरे हो चुके, पांचवा साल लग गया। तो ये भी वैकेंसी कह सकते हो बहुत जल्द आपको देखने को मिल सकती है। और अप्रॉक्स आप कह सकते हैं कि अप्रैल या मई में हो सकता है कि इसकी नोटिफिकेशन सामने आ जाए। बट आरआरबी जेई की खास बात क्या है ना, ये अपने एग्जाम को ज़्यादा डिले नहीं करता है, मतलब काफ़ी तेज प्रोसेस होता है। बट इसमें क्या सिलेबस होता है, क्या एग्जाम पैटर्न होता है, इसे समझकर अगर हम लोग पहले से तैयारी करके रखते हैं तो एक साल के अंतर्गत आप इसमें आराम से सिलेक्शन पा सकते हैं। मैं बताता हूं इसका एग्जाम पैटर्न क्या है। जब भी कभी आरआरबी जेई का पेपर होता है तो ध्यान रखना, ये हमारे दो से उसमें होता है, सीबीटी में होता है, CBT-1 और दूसरा CBT-2। CBT-1 का सिलेबस देखेंगे और ध्यान रखिएगा इसके कंप्लीट क्वेश्चन के साथ साथ इसमें मेरिट भी बनती है। ऐसा नहीं है कि इसमें आपको मिनिमम 40% लाना है और आपका CBT-1 क्लियर हो रही है, नहीं, ऐसा नहीं है, इसमें मेरिट भी बनेगी। तो बच्चों, सबसे पहले होगा CBT-1, जो कि सिर्फ और सिर्फ होगा 90 मिनट का। ध्यान रखिएगा CBT-1 कितने मिनट का होना है, 90 मिनट का। मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन बता देता हूं। इसमें सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आएंगे वो 30 क्वेश्चन तुम्हारे आएंगे साइंस के, 30 क्वेश्चन आएंगे तुम्हारे मैथ के। रीजनिंग की बात करते हैं तो इसमें 25 क्वेश्चन आएंगे, जबकि जीके जीएसटी बात करते हैं यानी जीके और सीए की बात करते हैं तो इसमें आएंगे केवल और केवल 15 क्वेश्चन। टोटल देखिए कितने हैं, तो टोटल बच्चे हो जाते हैं 100 क्वेश्चन, और 100 क्वेश्चन के लिए यहां पर मिलेंगे आपको 90 मिनट। अगर माइनस मार्किंग की बात करते हैं तो एक क्वेश्चन एक नंबर का और माइनस मार्किंग होगी 1/3 की, ध्यान रखना माइनस मार्किंग 1/3 की। तो पहला वाला पेपर क्वालिफाई करने के लिए सिर्फ आपको 40% नहीं बल्कि उससे ज़्यादा लाना पड़ेगा। 40% तो पासिंग है, मतलब आपको पास करना ही करना है। तो पहले वाले पेपर के लिए 40% से ज़्यादा लाइए, मेरिट में नाम लेके आइए। वैसे मैं आपको बता दूं, अभी हम लोग एक वीडियो में बताएंगे भी कि CBT-1 का क्या कट ऑफ दिया था, CBT-2 का, तो आप उसको जरूर देखिएगा। फिलहाल आपका ये CBT-1 का कंप्लीट हो गया। इसमें से सबसे ज़्यादा जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है वो साइंस और मैथ है।
अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हैं तो मैथ में 30 में 30 भी कर सकते हैं, साइंस में 30 में से कम से कम 25 कर सकते हैं। रीजनिंग भी अच्छा सब्जेक्ट है, मतलब इसमें आप बहुत आराम से क्वालिफाई कर सकते हो। इसके बाद जब इसका रिजल्ट आने के बाद एक दो महीने तीन महीने बाद, ज़्यादा समय नहीं लेता, मैंने फिर से बता दूं RRB JE बहुत कम समय लेता है, सबसे खास बात इसकी यही है। तो आपको बता दिया जाए exam pattern के बाद, इसके बाद CBT-2 की बात करते हैं। CBT-2 में क्या क्या आता है? CBT-2 total और टोटल जो है वो 150 नंबरों का होता है। कितने नंबर का? 150 नंबर, 150 क्वेश्चन। इसमें जो आपका जीए है, अरे जनरल अवेयरनेस है, वो 15 क्वेश्चन आएंगे। इसमें साइंस में पूरा साइंस नहीं आता, वहां फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब आ रहा था, इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बस आती है 15 क्वेश्चन। कंप्यूटर आपको मिलेगा 10 और एनवायरमेंट भी आपको 10, मतलब 50 क्वेश्चन नॉन टेक के हो गए। और रही बात टेक्निकल की, तो बच्चों इसमें टेक्निकल क्वेश्चन जो आएंगे वो 100 क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल इसमें कितने क्वेश्चन हो गए? 150 क्वेश्चन हो गए। लेकिन इसके लिए जो आपको समय मिलेगा वो 120 मिनट का मिलेगा। इसमें भी माइनस मार्किंग 1/3 की होती है। वैसे आपको पता होना चाहिए कि इसका कट ऑफ क्या है, हम लोग बताएंगे कि इसका कट ऑफ क्या है ताकि आपको आइडिया रहे। फिलहाल दूसरी बात करते हैं कि इसमें जो टेक्निकल सब्जेक्ट आएंगे कौन कौन सी ब्रांच के आएंगे। ब्रांच जानना जरूरी है, जब तक आप ब्रांच नहीं जानोगे कि कौन कौन सी ब्रांच के आएंगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो बच्चों इसमें जो सबसे ज्यादा वैकेंसी आपको मिलेगी वो देखिएगा सिविल की मिलेगी, सिविल की सबसे ज्यादा वैकेंसी। दूसरे नंबर पे जो वैकेंसी मिलेगी वो इलेक्ट्रिकल ब्रांच की मिलेगी। फिर इसके बाद आपका तीसरे नंबर पे जो वैकेंसी मिलेगी वो मैकेनिकल ब्रांच की मिलेगी। और चौथे नंबर पे जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी वो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच की मिलेगी, इलेक्ट्रॉनिक्स। उसके अलावा पांचवें नंबर पे जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी सर वो मिलेगी कंप्यूटर साइंस की। तो ये चार हमारी ब्रांच है, और भी एक दो ब्रांच होती हैं, कुछ बीएससी वाले भी होते हैं, बट मेनली कह सकते हो कि ये हमारी ब्रांच होती है जिससे हमें वैकेंसी देखने को मिलेगी। टोटल 150 क्वेश्चन का CBT-2 होगा और बच्चों यही वो पेपर होगा जो आपका सिलेक्शन यानी मेरिट को डिसाइड करेगा। क्लियर है ना? बात करते हैं कि चलिए सर exam pattern हो गया, समझ में आ गया कि क्या हमारे पास सिलेबस है, तैयारी कैसे करें। मुद्दे की बात तो यही है कि हमें अगर CBT-1 की तैयारी करनी है, क्योंकि सबसे पहले तो CBT-1 है, तो इसकी तैयारी कैसे करनी है। तो तैयारी करने के लिए मैं आपको एक बात बताऊं, उससे पहले एक चीज और रह रही है उसको भी देखिए। एज लिमिट, ये, ये एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब से कोविड लगा है तब से एज लिमिट पर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं और आपको पता है कि ज़्यादातर डिपार्टमेंट ने मैक्सिमम एज थोड़ी सी बढ़ा दी है। फिलहाल 2018 के अनुसार, 2018 के अनुसार जनरल वालों की जो मैक्सिमम एज थी वो 33 वर्ष थी। जनरल वालों की जो मैक्सिमम एज थी वो 33। ओबीसी की बात करते हैं तो ये 36 वर्ष थी, और अगर बात करते हैं एससी एसटी की तो बच्चों ये थी 38 वर्ष। ये 2018 की नोटिफिकेशन के अनुसार है।
अब हो सकता है कि 2023 में जब नोटिफिकेशन आएगी तो हो सकता है कि ये एज में थोड़ा सा छूट और दे दी जाए, मतलब ड्यू टू कोविड तैंतीस की जगह पैंतीस हो सकता है, छत्तीस की जगह अड़तीस हो सकता है, ऐसा कुछ भी पॉसिबल है, वो पता चलेगा नोटिफिकेशन आने के बाद। अगर बात फी की करते हैं कि कितनी फी होने वाली है, तो जनरल और ओबीसी की पाँच सौ रुपये होगी, इसमें से चार सौ रुपये रिफंडेबल होगी, है ना। और रिफंडेबल के लिए आपकी एंट्री जरूरी है, ये भी ध्यान रखना। अगर आपकी एंट्री नहीं होती, मतलब आप पे, पेपर देने नहीं जाते, तो वो रिफंडेबल भी नहीं होगी। एस सी एस टी वालों की ढाई सौ रुपये फी होगी और ढाई सौ रुपये में पूरी की पूरी रिफंडेबल है, सिर्फ बैंक का जो चार्ज है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो बच्चों ये हमारा RRB JE का एज लिमिट हो गई, CBT-1 का सिलेबस हो गया, CBT-2 का सिलेबस हो गया। फिलहाल बात आती है कि सर अगर मुझे इस एग्जाम की तैयारी करनी है तो मुझे सबसे पहले CBT-1 पढ़ना चाहिए यार। CBT-1 के 100 क्वेश्चन में से आपको तकरीबन 70, पैंसठ, छाछठ इसके आसपास तो लाना ही लाना है, तब आप कहीं जाके CBT-1 की मेरिट में आएंगे। तो इस बार माई पाठशाला का एप्लीकेशन, माई पाठशाला के एप्लीकेशन में CBT-1 का आप कंप्लीट बैच ले सकते हो। बैच स्टार्ट हो चुका है इसका, क्योंकि सबको बात पता है तैयारी हमेशा फॉर्म निकलने से पहले होनी चाहिए, ताकि तैयारी इतनी जोरदार, जबरदस्त, शानदार होनी चाहिए और साइलेंटली होनी चाहिए। तो आपको पता रहना चाहिए ना कि हमें कब से तैयारी करनी है। तो आपको करना क्या है कि अगर आप CBT-1 का कंप्लीट बैच ज्वाइन करना चाहते तो प्ले स्टोर पे जाइए, माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, आपको वहां CBT-1 का कंप्लीट कोर्स मिलेगा। दूसरी बात यह है कि अगर किसी तरह का कोई डाउट होता है तो मैं एक दो नंबर भी लिख देता हूँ, छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह, इसके अलावा तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ। आप इन नंबर पर कॉल करके भी इस बैच की इंक्वायरी ले सकते हैं। ओके, तो कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, माई पाठशाला का, इन नंबर पर कॉल कीजिए और बैच स्टार्ट हो चुके हैं, आप इन बैच को जरूर डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए। बैच के बारे में हम लोग बाद में बात कर लेंगे कि बैच में क्या क्या है, बाकी आप इसको ज्वाइन जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो के साथ। Thank you very much.